कि भारतिय जन्ता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन कर लूँ अपना पुलिटिकल करियर बचा लूँ और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में एडी द्वारा मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी विक्ती के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा के प्रभान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जन्ता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाते हैं खतम करना चाते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेत्रित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया पहले सतेंदर जैन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजे सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जन्ता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी भारतिय जन्ता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केज्रिवार जी की गिरफ्तारी के बाद भार्दवाज को गिरफ्तार करेंगे वो दुर्गेश पाठख को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफ्तार करेंगे भारतिय जंता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरीवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी आम आदमी पार्टी तूट जाएगी आम आदमी पार्टी का मुराल दाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी senior leadership जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की rally के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आए पिछले 10 दिन से आम आदमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संधर्श के बाद अब भातिय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदनी पार्टी के टॉप चार लीडर्स को गिरफतार करना काफी नहीं था, अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा, मुझे जेल में डाला जाएगा, सौरभ भाधवाज को जेल में डाला जाएगा, दु पर्सनल रेजिडेंस पे एडी की रेड होगी, ना सिर्फ मेरे घर में एडी की रेड होगी, मेरे रिष्टेदारों, मेरे परिवारवालों के घर में रेड होगी, उसके बाद हम सब लोगों को समन्स भेजे जाएंगे, और समन्स के कुछ ही समय बाद हमें गिरफ़तार किया मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अर्विंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता, हर विधायक, हर कार्यकरता में आपरी सांस तक बची है तो हम अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए, इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक कारिकरता को उठा के जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगां दसों और लोग अर्विन केजरिवाजी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आएंगे और आपको हरा के रहें क्या आप मानते हैं कल जो कोट में नाम लिया गया उसी करी में तचता है देखिए यह बिल्कुल संभव है क्योंकि कल जो एडी ने सौरब भार्दवाजी और मेरा नाम कोट में लिया वो एक ऐसे बयान के अधार पर लिया जो बयान एडी और सीबियाई के पास डेड़ साल से मौजूद है यह बयान एडी की चार्जशीट में भी है यह बयान सीबियाई की चार्जशीट में भी है तो आज इस बयान को उठाने का क्या कारण था इस बयान को उठाने का कारण था कि अब भारतिय जंता पार्टी को लग रहा है कि अर्विंद केजरीवाल मनीश सिसोदिया संजे सिंग सतिंदर जैन के जेल में होने के बावजूद भी आम आदमी पार्टी एक जुटता के साथ आम आदमी पार्टी मजबूती के साथ अभी भी जमीन पर लड़ रही है और जो राम लीला मैदान में राली हुई जिस भारी संख्या में लोग आए जो जन सहलाब आया उनको अब समझ में आ गया है कि आम आदमी पार्टी की नेक मुझे सौरभादवाज को रागर चडड़ा को दुर्गेश पाथक को अब वो जेल में डालने का प्लान बना रहे है। सबसे पहले आप इस बात को समझे के लीगली और कॉंस्टिट्यूशनली दो ही हमारे देश में सम्विधानिक और कानूनी प्रावधान हैं इस बात से जुड़े हों। सबसे पहले Representation of People Act ये कहता है कि अगर आपकी दो साल से ज़ादा कन्विक्शन हो तो फिर आप एक जन प्रतिमिधी नहीं रह सकती हैं चाहे आप विधायक हों चाहे आप सांसर। अर्विंद केजरीवाल का कोई conviction नहीं हुआ है। conviction छोड़िये आज तक अर्विंद केजरीवाल चार्जशीट भी नहीं हुएं। नमबर बन दूसरी बात इस देश का संविधानिक प्रावधान ये कहता है कि कोई व्यक्ति चीफ मिनिस्टर नहीं रह सकता उसे चीफ मिनिस्टर के पद से इस्तीफा देना होगा अगर वो अपने हाउस की मिजॉरिटी नहीं इंजॉए करता। अर्विंद केजरिवाल इंजॉइस दो ओवर्वेल्मिंग मिजॉरिटी ओफ दे डेली असेंब्ली। तो इसलिए अर्विंद केजरिवाल के इस्तीफा देने का कोई भी कारण नहीं है। अगर आज अर्विन केजलीवाल इस्तीफा दे देती हैं तो ये भारतिय जंता पार्टी के लिए एक बहुत सीधी और सरल एक SOP तयार कर देती है, एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तयार कर देता है, जिस तरहां उनोंने पिछले आठ नौ साल में ऑपरेशन केस कर दो, उसके बाद उसे गिरफतार कर दो, और फिर कहो कि सम्विधानिक संकट पैदा हो गया है, इस्तीफा दो वरना हम राष्ट्रपती शासल लगाएंगे, इससे आसान तरीका भारतिय जंता पार्टी के पास विपक्ष की सरकारें गिराने का क्या है, दिल्ली में भी अर्विंद केजरीवाल की गिरफतारी का यही असली कारण है, कल अर्विंद केजरीवाल जी को जुडिशल कस्टडी में भेजा एडी ने, उन्होंने कहा हमें जुडिशल कस्टडी चाहिए, क्यों चाहिए आपको जुडिशल कस्टडी, अर्विंद केजरीवाल की गिरफ गिरफतार कर रहे हैं क्योंकि हमें इनसे पूछताच करनी है क्योंकि इन्होंने हमने इतने समंस भेजे और यह समंस पर नहीं आए तो हम पूछताच करने के लिए ने गिरफतार कर रहे हैं अब 11 दिन की पूछताच हो गई आपने जो जानना था आपने जान लिया अब आपक केजरीवाल को चुनाव के दौरान कैम्पेंग करने से रोकना और दूसरा मकसद था कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार, दिल्ली की चुनी हुई लोप्रिय सरकार को गिरा देना, राष्टपती शासन लगाना और फिर चोर दर्वाजे से भारतिय जंता पार्टी की सरकार देना